भृंगराजसव एक बहुत ही प्रसिद्ध शास्त्रीय औषधि जिसका प्रयोग पाचन तंत्र से संबंधित समस्याएँ जैसे कब्ज की समस्या, लीवर की कमजोरी, भूख ना लगना, कमजोर पाचन तंत्र के लिए तो किया ही जाता है। साथ ही साथ यह कामेच्छा में वृद्धि करने का कार्य करती है, शारीरिक बल और शक्ति में वृद्धि करने का कार्य करती है। इसके प्रयोग से पुरुषों की नपुंसकता और महिलाओं के बांझपन की अवस्था में लाभ की प्राप्ति की जा सकती है। महिलाओं और पुरुषों दोनों के ही धातु रोग में यह लाभ प्रदान करती है। इसके अलावा और भी अन्य बहुत से लाभ भृंगराजसव के होते हैं। तो चलिए इनके विषय में थोड़ा विस्तार के साथ बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं भृंगराजसव बनाने के लिए प्रयोग होने वाले प्रमुख घटक द्रव्यों के विषय में। इसके पश्चात इसके लाभ, गुण, प्रयोग विधि व सावधानियों के विषय में विस्तार से हम बात करेंगे। तो जैसा इसका नाम है उससे आप अच्छी प्रकार से समझ पा रहे होंगे कि इस औषधि का प्रमुख घटक द्रव्य भृंगराज है, जिसकी मात्रा लगभग 70% के करीब इस औषधि में होती है। इसके अलावा अन्य प्रमुख घटक द्रव्य हैं गुड़, हरितकी, पीपली, जायफल, लौंग, दालचीनी, इलायची और तेजपत्ता के साथ साथ नागकेसर। भृंगराज एक रसायन औषधि है और एक रसायन के नियमित प्रयोग से शरीर के सभी अंगों पर अत्यंत ही सकारात्मक प्रभाव पड़ता है और इसी कारण भृंगराजसव का प्रमुख कार्य हमारे पाचन तंत्र और उसमें भी विशेष तौर पर हमारे लीवर के ऊपर होता है। इसके प्रयोग से हमारे पाचन तंत्र में बाइल के उत्पादन को यह उत्प्रेरित करने का काम करता है, उसे स्टिमुलेट करने का यह काम करता है, जिसके कारण खाया पिया अच्छे से हजम हो पाता है, भूख अच्छी लगती है, हमारे मेटाबॉलिक रेट को यह बढ़ाता है। तो जिन लोगों को वजन कम करना है उनके लिए भी यह लाभदायक है। और तो और अपने इसी गुण के चलते पाचन तंत्र में मौजूद, हमारी आंतों में मौजूद आम विष का भी यह पाचन करने का काम करता है। इसके अलावा लीवर को बल प्रदान करने के अपने गुण के चलते रक्त शुद्धि भी इसके माध्यम से संभव हो पाती है, जिसके कारण विभिन्न प्रकार के चर्म रोगों में इसके प्रयोग से लाभ की प्राप्ति होती है। और इसी कारण ही बालों की सुंदरता को भी यह बढ़ाता है। बालों का सफेद हो जाना या बालों का असमय गिरना, दोनों ही अवस्थाओं में इसके प्रयोग से लाभ की प्राप्ति होती है। इन सब के अलावा भृंगराजसव के प्रयोग से शरीर की सप्त धातु में वृद्धि होती है। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि इसके प्रयोग से वजन को कम किया जा सकता है, परंतु अगर किसी का पाचन तंत्र अच्छी प्रकार से कार्य ना कर रहा हो और इस कारण उसका वजन ना बढ़ रहा हो, तो ऐसी अवस्था में भृंगराजसव के प्रयोग से पाचन तंत्र को सुधार कर वजन में वृद्धि भी की जा सकती है। वहीं भृंगराज के रसायन गुण के चलते शक्ति और बल में वृद्धि करने का कार्य तो भृंगराजसव करता ही है। इन सब के अलावा लो लिबिडो, कामेच्छा में कमी, वो चाहे पुरुषों में हो या फिर महिलाओं में हो, आमतौर पर स्त्रियों में यह समस्या अधिक देखने को मिलती है तो ऐसी अवस्था में भृंगराज आसव के प्रयोग से लाभ की प्राप्ति होती है। वहीं महिलाओं और पुरुषों दोनों के ही प्रजनन अंगों को यह बल प्रदान करने का कार्य करता है, उनके प्रजनन उत्पादन की क्षमता को बढ़ाने का कार्य करता है। पुरुषों के वीर्य को यह पुष्ट करता है, वहीं महिलाओं के डिंब को यह पुष्टि प्रदान करने का कार्य करता है। तो जिन पुरुषों और महिलाओं को बच्चे ना हो रहे हों उनको विशेष तौर पर अन्य आवश्यक औषधियों के साथ भृंगराज आसव प्रयोग करवाने का विधान है। इन सब के अलावा छाती से संबंधित समस्याओं के लिए भी भृंगराज आसव का प्रयोग होता है, क्योंकि भृंगराज आसव वात और कफ दोषों को विशेष तौर पर शांत करने का कार्य करता है। वहीं पित्त दोष की अशुद्धियों को यह दूर करने का भी कार्य करता है। हालांकि पित्त दोष को बहुत अधिक मात्रा में प्रयोग करने पर पित्त दोष को किंचित ये बढ़ा सकता है। जहां तक बात है प्रयोग विधि और मात्रा की, तो आठ से पंद्रह एम एल की मात्रा में दिन में दो से तीन बार भोजन के पश्चात इसका प्रयोग किया जा सकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं सावधानियों की। तो कुल मिलाकर निरापद यह औषधि है, परंतु जिन महिलाओं को मासिक स्राव अधिक होता है उनको इस औषधि का प्रयोग करने से थोड़ा बचना चाहिए। आशा करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।